हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी थिक फिंगर्स हैं, काफी लेंथ में इनकी फिंगर्स नजर आ रही हैं और फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएँ मौजूद हैं। यहाँ पर कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर काफी मिलनसार रहेगी। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से, बहुत तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। अगर हम फिंगर्स की लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं शनि फिंगर यहाँ पर काफी अच्छी लेंथ में है। शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना दर्शाता है कि नेटिव काफी हार्ड वर्किंग नेचर का होगा। ऐसे व्यक्ति मेहनती होते हैं, डिसिप्लिन को फॉलो करने वाले, अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे नेटिव की देखी जा सकती है। फिंगर्स की थिकनेस को आप देख सकते हैं, यहाँ से काफी थिक फिंगर्स हैं, जिसकी वजह से अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना ऐसे नेटिव के भीतर रहता है। और लंबाई की बात करें तो इनकी जो इंडेक्स फिंगर है और इनकी जो सूर्य फिंगर है, इन दोनों की लंबाई में यहाँ पर ज्यादा डिफरेंस नहीं है। दोनों फिंगर्स लगभग एक समान लंबाई में नजर आ रही हैं। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को काफी अच्छी क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज देता है। इसी तरह से गुरु फिंगर यानी इंडेक्स यह वाली फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज देता है। तो यहाँ पर दोनों ही तरह की क्वालिटीज इनके भीतर रहने वाली हैं और ऐसे व्यक्ति काफी क्रिएटिव भी होते हैं, काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज भी रहती हैं और काफी इंडिपेंडेंट भी होते हैं ऐसे नेटिव जिनकी ये दोनों फिंगर्स काफी अच्छी लंबाई में हों। अगर हम देखें इनकी मरकरी फिंगर को तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो मरकरी फिंगर है थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है। ये जो सूर्य फिंगर का टॉप फैलेंज है, अगर यहाँ तक यह फिंगर पहुँच रही हो तो इसको सबसे उत्तम माना जाता है। जब यह फिंगर नीचे रह जाती है तो यह लो कॉन्फिडेंस को भी शो करती है। ऐसे व्यक्ति की जो नेचर है वो शाई रहती है, ऐसे व्यक्ति खुलकर अपनी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर पाते। या दूसरे शब्दों में कहा जाए कि ऐसे नेटिव को सही समय पर सही शब्द ही नहीं मिल पाते अपने आप को व्यक्त करने के लिए। तो मरकरी का लो सेट होना नेटिव को थोड़ा शर्मीला स्वभाव और कुछ इस तरह की दिक्कतें देता है। ओवरऑल कम्युनिकेशन स्किल्स में यहाँ पर ज्यादा दिक्कतें नहीं हैं। अगर हम फिंगर्स के बीच में बने वाले गैप्स को देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स के बीच में यहाँ पर गैप्स बिल्कुल भी नहीं है। इस तरह से सटी हुई फिंगर्स का होना दर्शाता है कि नेटिव की मनी मैनेजमेंट अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं, धन को फिजूल खर्च नहीं करते। किस तरह से धन को अपने पास संजो कर रखना है, किस तरह से अकोमुलेट करना है, किस तरह से इन्वेस्ट करना है, इन चीजों को अपनी लाइफ में भली भांति सीख जाते हैं, जिस वजह से इनकी मनी मैनेजमेंट काफी बेहतर हो जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर यहाँ से लो सेट हो रही है और मरकरी माउंट को कम स्पेस मिल पा रही है, जबकि इनके गुरु पर्वत को, शनि को और सूर्य को काफी अच्छी स्पेस यहाँ पर मिलती हुई नजर आ रही है। और मरकरी माउंट के बारे में जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि इस फिंगर का नीचे रहना और इस माउंट का लो सेट होना कॉन्फिडेंस को थोड़ा सा कम करता है और थोड़ी सी नेटिव की जो नेचर है वो शाई हो जाती है। अदरवाइज यहाँ पर अगर इस माउंट की बनावट को देखा जाए तो यह पर्वत भी उभरा हुआ है, जो काफी हद तक इन्हें कॉन्फिडेंस देने में भी हेल्प करेगा। और अगर हम बात करें इनके सूर्य पर्वत की, आप यहाँ पर देखेंगे काफी लंबी रेखा आपको नजर आएगी, यहाँ से इनकी हृदय रेखा से ऊपर की तरफ बढ़ती हुई। बेशक यह माउंट अंदर की तरफ दब रहा है, सूर्य माउंट का दबना यश में कमी लाता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, कितनी भी मदद कर लें, बदले में कोई रिवार्ड नहीं मिल पाता और ऐसे व्यक्ति को सेल्फलेस होकर काम करने पड़ते हैं। लेकिन अच्छी बात क्या है कि एक सूर्य रेखा मैं यहाँ पर देख पा रहा हूं, एक लंबी सूर्य रेखा जो इनकी हार्ट लाइन के ऊपर है। आप देखेंगे यह जो रेखा है इसको हम हार्ट की लाइन यानी कि हृदय रेखा कहते हैं। इसके ऊपर इस तरह की लंबी सूर्य रेखा का होना यह इंडिकेट करता है कि बेशक यंग एज में नेटिव को बहुत ज्यादा नेम एंड फेम ना भी मिले, लेकिन ओल्ड एज में पहुंचकर ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा सोशल सर्कल बना पाता है और काफी अच्छी पहचान समाज में बना पाने में कामयाब हो जाता है। तो इस तरह की सूर्य रेखा इनको लाभ देगी। और सूर्य फिंगर यहाँ पर काफी अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से थोड़ी सी रिबिलियन नेचर भी ऐसे व्यक्ति की रहती है, थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव और उसी के साथ साथ रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी। ऐसे व्यक्ति लाइफ में डिसीजंस लेते समय कई बार जल्दबाजी दिखा बैठते हैं और लाइफ में रिस्क ले बैठते हैं और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में रिस्क लेने की रुचि भी इनके अंदर अधिक देखी गई है। कुछ इस तरह का स्वभाव यहाँ पर इनकी सूर्य की फिंगर और सूर्य माउंट दर्शा रहा है। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की तो आप यहाँ पर देखेंगे शनि का जो एरिया है अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आ रहा है और शनि पर्वत का दबना अच्छा नहीं माना जाता। ये लोगों का शनि पर्वत दबता है, उन्हें लाइफ में काफी संघर्ष करना पड़ता है, काफी सारे अप्स एंड डाउन्स का लाइफ में सामना करना पड़ता है, फैमिली की तरफ से दिक्कतों का भी सामना ऐसे व्यक्ति की लाइफ में रहता है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का सामना भी करना पड़ सकता है। शनि का यहाँ पर कमजोर होना इनसे हार्डवर्क करवाएगा और अगर देखा जाए तो उनके हाथ में एक भाग्य रेखा मौजूद है तो डेफिनेटली इनको लाभ देगी। थोड़ा सा क्लोजअप में आपको दिखाना चाहूंगा, इनके हाथ में जो भाग्य रेखा है नीचे से शुरू हो रही है लेकिन काफी हल्की है। यहां से आपको बहुत ही हल्की रेखा नजर आएगी, लेकिन अगर आप यहां से देखोगे, यहां से लगभग यह रेखा काफी अच्छी स्ट्रेंथ गेन करती हुई, नीचे का जो एरिया है वहां पर जो रेखा है काफी कमजोर है, लेकिन इस एरिया में, इस सर्कल के अंदर आप देखेंगे तो एक आपको अच्छी रेखा जो यहां से स्ट्रांग होती हुई, जो लगभग 45 के आसपास की एज से इनको लाभ देगी। यहां से एक लंबी रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव का जो भाग्य उदय है, नेटिव को जो काफी अच्छा समय मिलने वाला है वो 45 की एज के बाद रहेगा। और अगर हम इनके गुरु पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं गुरु पर्वत का जो एरिया है यहाँ पर काफी ऊपर की तरफ उठा हुआ है। इस माउंट का उठा हुआ होना व्यक्ति को धार्मिक प्रवृत्ति का बनाता है। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले, दूसरों की मदद करने वाले, एक सोशल वर्कर जैसी पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है जिनका यह माउंट उठा हुआ हो। अध्यात्म के क्षेत्र में और टीचिंग के फील्ड में, दूसरों को पढ़ाने के मामले में ऐसे व्यक्ति काफी अच्छे, नॉलेजेबल टाइप की पर्सनैलिटी और समाज सेवा के काम करने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की नेचर रहती है। और अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज सूर्य बृहस्पति की फिंगर से आती हैं, जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं। एक लंबी बृहस्पति फिंगर इनके हाथ में है और स्ट्रॉन्ग फिंगर है और स्ट्रॉन्ग माउंट है, जिस वजह से अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज भी इनके भीतर रहने वाली हैं। अब बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहां पर देखेंगे इनकी जो लाइन ऑफ हार्ट है ऊपर की तरफ मुड़ती हुई, जिसकी वजह से थोड़ी इमोशनल और केयरिंग टाइप की नेचर रहेगी। कुछ इस तरह की इनकी हार्ट की लाइन थोड़ी सी शैलो हो रही है यह रेखा। अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखोगे तो यहां से आपको नजर आएगा कि यह रेखा बाकी की रेखाओं के मुकाबले थोड़ी चौड़ाई में ज्यादा है, जिस वजह से आगे चलकर ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें या कुछ ना कुछ ब्लड की फंक्शनैलिटी जो रहती है उसमें प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। बीपी हाई होना या काफी ज्यादा लो होना, ऐसी दिक्कतों का सामना इनको लाइफ में करना पड़ सकता है। इसलिए उनको इस इनको इस चीज का भी थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। और अगर हम देखें इनकी Mind Line को, आप देखेंगे Mind Line कितनी लंबी है, बिल्कुल हथेली के दूसरे छोर तक पहुंचती हुई।
एक लंबी मस्तिष्क रेखा का होना मेमोरी के लिए अच्छा माना जाता है। ऐसे व्यक्ति की याददाश्त अच्छी रहती है और कई बार इस तरह की लंबी रेखा होने की वजह से नेटिव को मानसिक तनाव जैसी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति पुरानी बातों को नहीं भूल पाते और वही बातें मन में बार-बार दोहराते रहते हैं, जिसकी वजह से कई बार स्ट्रेस या तनाव जैसी दिक्कतें एक लंबी मस्तिष्क रेखा होने की वजह से देखी गई हैं। तो कुछ इस तरह का दिक्कतें इन्हें यह माइंड की लाइन दे सकती है, लेकिन ओवरऑल माइंड की लाइन में कोई और प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो हल्का बाहर की तरफ निकलती हुई यह रेखा आप देखेंगे। इस तरह की रेखा होने से कई बार नेटिव को घर से दूर सेटल होना पड़ता है। कई बार ऐसे व्यक्ति अपनी जॉब के सिलसिले में या आफ्टर मैरिज कई बार घर से दूर सेटल हो जाते हैं किसी दूसरे स्टेट में जाकर, या कई बार विदेश जाकर बसने की संभावनाएं भी इस तरह की रेखा देती है। ओवरऑल अगर हम इनकी लाइफ लाइन की बात करें तो आप देख सकते हैं लाइफ लाइन काफी अच्छी लंबाई में, लगभग 75 के आसपास की एज को यह जीवन रेखा इनके हाथ में दर्शा रही है, लगभग इस सिरे तक पहुंचती हुई। और इस रेखा में कुछ हल्की ब्रांचेस ऊपर की तरफ चलती हुई, ऐसी ब्रांचेस मिडिल एज के बाद प्रोग्रेस दिलवाती हैं। यह जो छोटी-छोटी ब्रांचेस आप देख पा रहे हैं नीचे से ऊपर की तरफ, इन्हें हम प्रोग्रेस लाइंस कहते हैं। और जिन लोगों के हाथ पर ऐसी रेखाएं होती हैं, ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस मिडिल एज के बाद करने में सक्षम रहते हैं। आगे बात करते हैं इनके शुक्र पर्वत की और इनके चंद्र पर्वत की। आप देखेंगे ये जो एरिया है यह शुक्र पर्वत का एरिया कहलाता है। इस माउंट के ऊपर जितनी ज्यादा रेखाएं होती हैं उतनी ज्यादा दिक्कतें मैरिड लाइफ में और फैमिली लाइफ में नेटिव को फेस करनी पड़ती हैं। जहां पर आप देखेंगे काफी सारी खड़ी रेखाएं हैं और इवन यहाँ पर मंगल रेखा मौजूद है। मंगल रेखा का होना नेटिव को थोड़ा अग्रेसिव नेचर का भी बनाता है। मंगल रेखा अगर हाथ मौजूद होती है तो ऐसे व्यक्ति की एनर्जी एंड स्टेमिना काफी अच्छा होता है, लेकिन थोड़ा सा स्वभाव भी अग्रेसिव रह सकता है। और शुक्र पर्वत पर ज्यादा रेखाएं होने से कुछ वरीज, जैसे कुछ आड़ी रेखाएं भी मौजूद हों, इनकी वजह से कुछ वरीज रहने की संभावना है और खड़ी रेखाएं होने की वजह से मैरिड लाइफ में कुछ डिस्टर्बेंसेस आने की संभावनाएं रहती हैं। अगर हम बात करें चंद्र पर्वत की, चंद्र पर्वत के ऊपर आपको कुछ रेखाएं नजर आएंगी, कुछ हल्की ऐसी रेखाएं जिसकी वजह से ट्रैवलिंग रहेगा और कुछ एंग्जाइटी के चांसेस इनकी लंबी मस्तिष्क रेखा होने की वजह से रहेगी। लाइफ में काफी सारी ट्रैवल करने के मौके भी इनको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।